short time and tricks के पार 62 मैं आपका स्वागत है इस वीडियो में को बताएंगे time and work के उपर एक short trick जिस trick के मतलब से time and work के उपर इस type questions का अंसर आप बहुत आसने से short time का अंदर निकल सकेंगे और इस वीडियो का last में होगा आपके practice के लिए एक question जो कि इसी type के question होगा तो चलिए at first trick देखने से पहले question के हैं देख लेते हैं question में किसी भी काम को करने में b and c जितना time लेते हैं ये आकेला 3 times ज्यादा time लेते हैं and तीनों मिलकर एक साथ जो कि a, b, c तीनों मिलकर एक साथ किसी भी काम को आगर 12 days में complete कर सकते हैं then a अकेला उसी काम को complete कर पाएंगे और ये पार देखें trick क्या है trick है n plus 1 into d days में और ये पार देखें a, b and c से ज्यादा n times ज्यादा time लेते हैं and तीनों मिलकर एक साथ जो कि d days में, तो simply ठीका होगा n plus 1 into d days में, तो simply n plus 1 जो कि 3 times, so 3 plus 1 into, या पार d 12, so 4 into 12, 48 days में और कि a अकेला उसी काम को complete कर पाएंगे 48 days में, option d आपका answer होगा अब इसी question में माल लेजिए b, या पर b माल लेजिए b, 3 times ज्यादा time लेते हैं a and c से तो simply या पर b अकेला, b अकेला उसी काम को complete कर पाएंगे n plus n, 1 into d days में और ये पार simply n, 3, so 3 plus 1, जो कि 4 into 12, so 48 days में, अपका answer तो चलिए इसी type के वार एक question solve करके दिखाते हैं और यह पास second question देखें a, b, c, 3 मिला कर किसी काम को 7 days में complete कर सकते हैं, c आकेला a and b के तुलना में 5 times ज्यादा time लेते हैं तो c आकेला उसी काम को complete कर पाएंगे और यह पार option देखें तो simply देखें a, b, c, 3 मिला कर d days में and c 5 times जो कि n times ज्यादा time लेते हैं, तो simply treat क्या होगा, n plus 1 into d days में और यह पार n plus 1 जो कि 5 times, so 5 plus 1 into d यहापर 7, so 6 into 7, 42 days में आनि कि c आकेला उसी काम को 42 days, option c आपका answer होगा और यह पार finally आपके लिए एक question, तो question में extra line हैं, तो आप उसके ignore कर सकते हैं, then इस वीडियो के trick को आप apply कर सकते हैं और answer निकालने के बाद इसी वीडियो के नीचे, comment कर दीजे कि answer क्या है इस question का, so thank you so much for watching this video, मिलते हैं next video में